हेलो बच्चों, तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 5 है परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन। ऑलरेडी जो concept वाली जो videos थी वो ऑलरेडी आप लोगों को मिल चुकी है। वो सारा concept जिसमें परमुटेशन भी था, उसकी रिस्ट्रिक्शन भी थी, सर्कुलर परमुटेशन भी था, कॉम्बिनेशन भी था, ये सारा का सारा हमने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया और I hope आप लोगों ने वो देख लिया है, समझ लिया है, सारे concept सारे फार्मूले अच्छी तरह से याद आपने कर लिए हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम जो क्वेश्चन की बात करते हैं तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो, तो पहले क्वेश्चन में कहता है आपसे भाई फोर पी थ्री की वैल्यू आप बताओ। अब फोर पी थ्री मतलब फैक्टोरियल आपको सॉल्व करना है। अब जो फार्मूला होता है एन पी आर का, जो फार्मूला हमने पढ़ा, एन पी आर का जो फार्मूला था उसके अकॉर्डिंग क्या था, N factorial divided by N minus R factorial. तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या बनेगा, फोर फैक्टोरियल, और फोर माइनस थ्री करेंगे तो वन फैक्टोरियल, वन फैक्टोरियल तो वन ही होता है, तो आपको सॉल्व तो बस यही करना है, फोर इंटू में थ्री इंटू में टू इंटू में वन, तो ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी फोर, आंसर आ गया इसका सी। सेकंड में कहता है फोर पी फोर। अब फोर पी फोर किसके बराबर होगा, फोर पी फोर की अगर आप वैल्यू निकालोगे तो जितने ऑब्जेक्ट आपको पास टोटल दिए होते हैं अगर वो सारे के सारे ही आपको लेने हैं तो उस केस में हम क्या करते हैं, सीधा हम लिख देंगे फोर पी फोर है तो हम लिख देंगे फोर फैक्टोरियल, फाइव पी फाइव है तो लिख देंगे फाइव फैक्टोरियल, मतलब एन पी एन होता है एन फैक्टोरियल, वो वाला फार्मूला आपको लगाना है। और फोर फैक्टोरियल की वैल्यू अभी अभी तो सॉल्व करी हमने twenty four. Seven factorial, seven factorial का मतलब हो गया seven into six into five into four into three into two into one, ये करना है आपको। अब इसमें जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई जब आप फैक्टोरियल सॉल्व करते हो ना तो कुछ फैक्टोरियल ऐसे हो जो आपको धीरे धीरे याद हो जाएंगे। जैसे मैं करूँ कि अगर फाइव फैक्टोरियल आता है, फाइव फैक्टोरियल की वैल्यू वन ट्वेंटी होती है, तो जब हम सेवन फैक्टोरियल को सॉल्व करेंगे तो हम लिखेंगे भाई सेवन इंटू में सिक्स इंटू में फाइव, फाइव को पूरा सॉल्व ना करके मैंने ऐसे लिख दिया, तो सेवन इंटू सिक्स हो गया फोर्टी टू और फाइव फैक्टोरियल का मतलब हो गया वन ट्वेंटी, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट प्लस में टू फिफ्टी, तो ऑप्शन बनेगा हमारा ए। तो इस तरह से आप थोड़ा अपना टाइम सेव कर सकते हो, कुछ चीज़ें अगर आपको याद रहती हैं तो, बाकी प्रैक्टिस करोगे धीरे धीरे याद हो ही जाएंगी। क्वेश्चन नंबर फोर में कहता है कि भाई जीरो फैक्टोरियल, जीरो फैक्टोरियल किसके बराबर होता है, जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू वन होती है, तो आंसर आ गया इसमें सीधा one. In N P R N is always, जब एन पी आर आप फार्मूला लिखते हो तो उसमें एन क्या होता है, एन होता है यहाँ पर नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स। अब नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, क्या नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट डेसिमल में होंगे, 1.3 ऑब्जेक्ट, 1.5 ऑब्जेक्ट, तो डेसिमल में तो वो नहीं होंगे, इसका मतलब फ्रैक्शन में तो वो नहीं होगा। क्या नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट जब हम निकालते हैं तो क्या वो नेगेटिव हो सकते हैं कि माइनस थ्री ऑब्जेक्ट है, माइनस फाइव ऑब्जेक्ट है, तो मतलब नेगेटिव वैल्यू भी नहीं हो सकती है। तो आप इंटीजर उसमें आप ले सकते हो, लेकिन इंटीजर जो लेंगे वो होंगे पॉजिटिव इंटीजर, नेगेटिव इंटीजर नहीं ले सकते। जब ये खाली एन इंटीजर लिख रहा है तो उसमें नेगेटिव पॉजिटिव सब आ गए, तो इसलिए आंसर बनेगा हमारा पॉजिटिव इंटीजर।
उसके बाद नेक्स्ट में कहता है N P R the restriction is. जब एन पी आर जो फार्मूला हम यूज़ कर रहे हैं उसमें रेस्ट्रिक्शन क्या होती है, तो जो एन होता है, जो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट होता है, उसकी वैल्यू are से हमेशा या तो बड़ी होनी चाहिए या उसके बराबर होनी चाहिए, छोटा नहीं हो सकता वो। तो इसका मतलब एन की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल्स टू are आ गई। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में, तो सेवन्थ क्वेश्चन में दिया है इसने भाई N P R, N P R equals to N, N minus one, N minus two और up to N minus R plus one the number of factors. अब इसके अंदर जो फैक्टर्स आ रहे हैं, नंबर ऑफ फैक्टर्स, एक फैक्टर, दो फैक्टर, तीन फैक्टर, इस तरह से इसके अंदर कितने फैक्टर्स आएंगे। तो अगर फार्मूला एन पी आर होता है तो उसमें आर फैक्टर्स आते हैं। कैसे आर फैक्टर्स आते हैं ये भी समझते हैं, साथ साथ एक शॉर्टकट तरीका भी समझेंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। तो यहाँ पर इसने बोला भाई जैसे हमने लिया सेवन पी थ्री, तो सेवन पी थ्री का मतलब मैं इस फार्मूले के हिसाब से चलूँगा, मैं कह रहा हूँ आर फैक्टर आते हैं, तो यानी इसके आंसर में तीन फैक्टर आने चाहिए। अब तीन फैक्टर कैसे आएंगे, देखो फार्मूला अगर हमने लगाया सेवन इंटू में सिक्स इंटू में फाइव इंटू में फोर, यहाँ पर मैं रोक देता हूँ, और सेवन माइनस थ्री करेंगे फोर फैक्टोरियल, इससे कैंसिल, तो एक दो तीन, तीन फैक्ट, तीन फैक्टर आए। अब साथ साथ हमें एक तरीका और पता लग गया छोटा कि अगर आपको निकालना है टेन पी टू, तो आपको बस क्या करना पड़ेगा, टेन इंटू में नाइन करना है। टेन इंटू में नाइन करना है क्योंकि दो ही फैक्टर आएंगे। अगर टेन आगे भी आप इसको प्रोसीड करोगे ना, टेन इंटू नाइन इंटू में एट और ten minus two divided by eight, तो वो कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास दो फैक्टर आएंगे। अगर आपको निकालना है हंड्रेड पी टू, तो आपको क्या करना है, हंड्रेड इंटू में नाइन्टी नाइन। तो इस तरीके से आप इसको शॉर्ट और शॉर्ट तरीके से भी हम निकाल सकते हैं परमुटेशन को। अभी आगे कहता है कि N P R can also written as, N P R को और हम कैसे लिख सकते हैं, मतलब जो इसका फार्मूला है, तो इसका फार्मूला हमारे पास है N factorial divided by N minus R factorial, यानी एट्थ है, उसका आंसर आ जाएगा ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन में कहता है N P four, N P four is equals to twelve into में एन पी टू, तो एन क्या होगा। अब एन पी फोर यहाँ पर फोर है तो फोर फोर फैक्टर बनेंगे। अब मैं और थोड़ा डायरेक्ट जा रहा हूँ, ठीक है, तो मैं सीधा लिखता हूँ यहाँ पर N, N minus one, N minus two और एन माइनस थ्री, चार फैक्टर बन गए, चारों लिख दिए हमने। यहाँ पर आ गया। अब नीचे जो डिवाइड वाइड करके काटना कूटना था वो सब काम हमने कर दिया। Twelve N P two, N P two का मतलब हो गया एन और एन माइनस वन, दो फैक्टर आ गए। ये एन इससे कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा। अब आपको एन की वैल्यू निकालनी है, एक तरीका तो ये है कि आप इसको मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करके यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, फैक्टर निकालो स्प्लिटिंग मिडिल टर्म करके, पर हम उसे नहीं करेंगे, हम उसे नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, यहाँ पर एक दूसरा तरीका यूज़ करेंगे। यहाँ पर ये देखो कंसेक्यूटिव नंबर है, ये एन माइनस टू है, ये एन माइनस थ्री है, ये नंबर है, ये इससे एक कम ये है, तो आप ट्वेल्व के भी ऐसे दो फैक्टर कर दो जो कंसेक्यूटिव हो। तो ट्वेल्व को मैं लिख सकता हूँ ऐसे फोर इंटू थ्री, यहाँ ऑर्डर के हिसाब से लिखना, पहले यहाँ बड़ा नंबर है तो यहाँ भी पहले बड़ा लिखो, यहाँ छोटा है तो फिर छोटा लिखो, अगर ये उल्टा दिया होता तो उल्टा करके लिखो। अब इन दोनों को कंपेयर करो तो n minus two is equals to four, तो n की वैल्यू बनेगी यहाँ से सिक्स। दूसरे फैक्टर से निकालोगे वहाँ से भी ये बनेगी, पहले फैक्टर से भी यही बनेगी। N P three N P two की रेशो थ्री रेशो वन है, तो ये जो रेशो दे रखी है हमें एन पी थ्री लिखते हैं हम, तो एन पी थ्री का मतलब हो गया n, n minus one, n minus two, तीन फैक्टर लिख लिए, जो डिवाइड वाइड वाला वो काम है खत्म, ठीक है। एन पी टू को लिखेंगे तो n, n minus one is equals to three upon one. अब यहाँ से ये कैंसिल, यहाँ से ये कैंसिल, तो एन, एन की वैल्यू आ गई आपके पास फाइव, ठीक है, ये वैल्यू आ गई हमारे पास, टेंथ का ऑप्शन बन गया सी। तो क्वेश्चन नंबर इलेवंथ में कहता है कि m plus N P two is equals to fifty six, m minus N P two equals to thirty. तो m plus N को जो हमने सॉल्व करा तो ये आया आपके पास m plus N, फिर एक कम करेंगे तो m plus n minus one equals to fifty six, दो है ना नीचे तो दो फैक्टर बनने थे वो दोनों हमने लिख दिए। दूसरा वाला आपके पास m minus N P two है, तो पहला फैक्टर आ गया m minus n, दूसरा फैक्टर आ गया m minus n minus one equals to thirty. अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के चक्कर में पड़ने के बजाय ऑप्शंस का यूज़ करोगे तो ज़्यादा आसानी रहेगी। तो ये जो ये वाला सी जो ऑप्शन है ना, ये तो रिजेक्ट ही कर दो। क्यों रिजेक्ट कर दो? क्योंकि दोनों में इक्वल है, यहाँ रख दूँ फोर माइनस फोर तो सारा जीरो हो जाएगा, तो ये तो आंसर में आ ही नहीं सकता। अब पहला ऑप्शन देखो, पहले ऑप्शन में कह रहा है कि सिक्स और टू, सिक्स प्लस टू को हम सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, एट आ जाएगा। यहाँ पर अगर हम प्लस करेंगे तो एट, फिर अगला फैक्टर एक कम हो रहा है तो सेवन ही आएगा, नेचुरल है, तो फिफ्टी सिक्स इसके बराबर आ रहा है। यानी ये वाली जो टर्म है इस इक्वेशन को तो सेटिस्फाई कर रही है, क्या इसको भी सेटिस्फाई कर रही है, ये चेक कर लेते हैं। तो सिक्स माइनस टू करेंगे तो आएगा फोर, और यहाँ पर कर देंगे फोर इंटू में थ्री, यहाँ पर आएगा ट्वेल्व, ये थर्टी के बराबर नहीं है, तो मतलब ये भी हमारा आंसर नहीं है। अब क्योंकि एक ऑप्शन नन ऑफ these में भी है तो इसको चेक कर लेना, सीधा आंसर पर टिक मत करना। सेवन प्लस वन करेंगे तो एट आएगा, फिर एक सेवन आएगा तो फिफ्टी सिक्स, मतलब इसको तो सेटिस्फाई कर रहा है। इसको करता है या नहीं करता, सेवन माइनस वन करेंगे सिक्स, उसमें से एक कम करेंगे तो फाइव, तो ये आ गया थर्टी, थर्टी के बराबर आ गया। यानी ये वाली जो वैल्यूज़ है ये दोनों को सेटिस्फाई कर रही है, तो इलेवंथ का ऑप्शन बनेगा हमारा बी। ट्वेल्थ में कहता है five P R equals to sixty, then the value of R. अब आर की वैल्यू आपको बतानी है जिससे ये सिक्सटी के बराबर आ जाए। अब यहाँ पर है फाइव पी आर, तो मैं इसको अगर सॉल्व करूँगा तो फाइव फैक्टोरियल और इसमें से माइनस करूँगा तो आएगा फाइव माइनस आर फैक्टोरियल। अब यहाँ आर की वैल्यू नहीं दे रखी है तो इसलिए हमने इसको ऐसे लिख लिया है, और ये बराबर आ गया आपके पास सिक्सटी के। अब यहाँ से अगर मैं इसको इधर ले जाता हूँ, इसको इधर लाता हूँ, तो हमारे पास ये क्या बनेगा, फाइव फैक्टोरियल, फाइव फैक्टोरियल को लिख लो ऐसे फाइव इंटू में फोर इंटू में थ्री इंटू में टू इंटू में वन, और इसको हम इधर ले आते हैं five minus r factorial into में सिक्सटी। अब यहाँ पर देखो आ, ये बराबर होता है वन ट्वेंटी के, तो इसमें से मैं सिक्सटी को कैंसिल ही कर देता हूँ। फाइव से पहले इसको काटा मैंने, ट्वेल्व पे कट गया, ट्वेल्व से इन दोनों को कैंसिल कर देते हैं तो टू की जो वैल्यू है वो फाइव माइनस आर के बराबर है। अब यहाँ पर देख लो कि फाइव में से कितना फैक्ट, कितने आर की वैल्यू आप माइनस करोगे कि आंसर आपका टू आ जाए। इसको सॉल्व करने के चक्कर में पड़ने के बजाय अगर मैं यहाँ पर थ्री पुट करता हूँ तो फाइव माइनस थ्री आ गया टू फैक्टोरियल, और टू फैक्टोरियल की वैल्यू टू के बराबर ही होती है। अगर मैं यहाँ पर टू पुट करूँ तो फाइव माइनस टू आएगा थ्री फैक्टोरियल, तो थ्री फैक्टोरियल की वैल्यू टू के बराबर नहीं होती है, तो ऑप्शन हमारा ये ए बनेगा। इससे भी जाओगे तो वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, तो आंसर आएगा इसमें ए। तो ट्वेल्थ का आंसर बनेगा हमारा ए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन में कहता है कि n plus one, N one plus N two P two equals to one thirty two और N minus two N two P two equals to thirty. तो यहाँ पर भी नीचे आपको दो है तो दो फैक्टर बनेंगे, तो पहला फैक्टर आ जाएगा N one plus N two, फिर एक कम कर देंगे इसमें से N one plus N two minus one is equals to one thirty two, और यहाँ पर आएगा N one minus N two, फिर एक कम करेंगे तो आ जाएगा N one minus N two minus one equals to thirty. तो पीछे हमने क्वेश्चन किया था वो भी इसी तरह के concept पर था, क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो ये भी इसी तरह के concept पर है। अब एक चीज़ और थोड़ा सा मैं बताता हूँ, उससे और आप डायरेक्टली आइडेंटिफाई कर लोगे, क्योंकि फैक्टोरियल जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो मतलब होता है कि कंसेक्यूटिव नंबर आएंगे। तो आप ये देख लो कि कौन से कंसेक्यूटिव नंबर हैं जिसको मल्टीप्लाई करने पर 132 के बराबर आ रहा है। ठीक है, अब 132 के बराबर कब आएगा, जब एक नंबर आएगा 11, एक आएगा 10। तो 11 और 10 मतलब अब कैसे आप बन सकता है, यहाँ पर 11 होना चाहिए, यहाँ पर 11 कब बनेगा, जब उन दोनों का जो सम है, सॉरी 11 और 10 नहीं, 12 और 11 सॉरी, तो 12 यहाँ पर सम करेंगे तो दोनों सभी में सम 12 ही आ रहा है, यहाँ भी 12 आ रहा है, यहाँ भी 12 आ रहा है, यहाँ भी 12 आ रहा है। तो अगर मैं यहाँ पर प्लस करता हूँ तो यहाँ गया 12 इंटू में 11, 132, तो इस वाली इक्वेशन को तो ये तीनों के तीनों सेटिस्फाई कर रहे हैं। बात आती है इस इक्वेशन की, इस इक्वेशन में बनना चाहिए 6 इंटू में 5, यानी यहाँ पर 6 बनना चाहिए। तो डिफरेंस देख लो कि 6 किसका आ रहा है, इसका डिफरेंस 6 नहीं आ रहा, ये आंसर नहीं है, इसका डिफरेंस 6 नहीं आ रहा, ये भी आंसर नहीं है, इनका डिफरेंस 6 आ रहा है, तो यही हमारा आंसर है, यानी 13 का ऑप्शन बनेगा सी। तो क्वेश्चन नंबर 14 में कहता था number of ways the letter of the word computer, computer can be rearrange. ये जो कंप्यूटर जो वर्ड आ रहा है कि इसके लेटर्स को आप कितने तरीकों से अरेंज कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो कंप्यूटर के अंदर 8 लेटर हैं, तो आठों के आठ आपको यूज़ करने, तो ये बन गया eight into seven into six into five four three two one, ऐसे आ गया।
तो आपके पास ये बना, ये जो यहाँ से यहाँ तक है ये हमें पता है कि ये तो 120 होता है, इनको मल्टीप्लाई कर दो, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स को सिक्स से करोगे, सिक्स इज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और थ्री थर्टी थ्री, तो थ्री थ्री सिक्स इंटू में वन ट्वेंटी, इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू और ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स प्लस में सेवन फोर्टी थ्री और ये आ जाएगा आपके पास फोर जीरो थ्री टू जीरो। अब four zero three two zero भी हमारे पास ऑप्शन में है, लेकिन इसने यहाँ पर पूछा है, पूछा है the number of way the letter of the word computer. ये जो कंप्यूटर वर्ड आ रहा है ना, इसके लेटर्स को और कितने तरीकों से आप अरेंज कर सकते हो। तो इसमें से जो कंप्यूटर वर्ड आ रहा है उसके लेटर को, उसको एक अरेंजमेंट को छोड़ दो। कंप्यूटर वाले अरेंजमेंट को छोड़ेंगे तो इसमें से आपको एक माइनस वन करना पड़ेगा, तो आंसर आएगा फोर जीरो थ्री वन नाइन, यानी ऑप्शन बनेगा आपका ये। फिफ्टीन में कहता है the number of arrangement of the letters in the word failure so that the vowels are always coming together. अब ये फेलियर जो वर्ड आ रहा है आपके पास, इसमें जो वोवल्स है ना, इसको आप अरेंज करो, इसको आप अरेंज करो इस तरीके से कि जो वोवल्स हैं वो सारे इकट्ठे आए। तो वोवल्स क्या है आपके पास, ए आई यू और ई, चार वोवल्स हैं, ये इकट्ठे रहने चाहिए, जैसे भी बने जहाँ भी बने ये इकट्ठे होने चाहिए। और बाकी जो है आपके पास एफ और एल और आर, ये जैसे मर्जी आ जाए। तो ये इकट्ठे जाने का मतलब है कि ये एक लेटर की तरह ट्रीट होगा। ये आप पहले भी रख सकते हो, इसको बीच में भी ला सकते हो, एल के बाद भी हो सकता है, आर के बाद भी हो सकता है, जहाँ मर्जी हो सकता है। तो ये जो चार आपके पास वोवल्स आ रहे हैं, चारों डिफरेंट है। तो पहले तो इनका अरेंजमेंट लिखो, इनका अरेंजमेंट आ गया फोर फैक्टोरियल। फिर इसको एक लेटर की तरह ट्रीट करेंगे, एक लेटर ये, दो तीन चार लेटर हो गए, चारों डिफरेंट है, तो फोर फैक्टोरियल ये, फोर फैक्टोरियल होता है ट्वेंटी फोर के बराबर, ये भी ट्वेंटी फोर, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आ जाएगा फाइव सेवेंटी सिक्स। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन के अंदर, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन में कहता है कि ten examination papers are arrange in such a way that the best and the worst paper never come together. जो बेस्ट और वर्स्ट पेपर है, यानी जो टॉपर का पेपर है और जो सबसे <laughs> फिसड्डी है उसका पेपर है, वो दोनों पेपर इकट्ठे नहीं आने चाहिए, वो दोनों इकट्ठे नहीं आने चाहिए। तो आपको अरेंजमेंट बताना है। अब दस एग्जामिनेशन पेपर हैं, तो आप ये निकाल लो कि भाई टोटल आपके पास दस फैक्टोरियल है, तो दस फैक्टोरियल का मतलब है कि आप उन, आपने उनको जैसे मर्जी अरेंज कर लिया, ठीक है, आपने इनको जैसे मर्जी अरेंज कर लिया। इसमें से आप क्या करो, इसमें से आप उनको कम कर दो जो कि दो पेपर जो इकट्ठे आते हैं, उसका जो टॉपर है और जो वर्स्ट है, उनके पेपर को इकट्ठे रख दो। अब उनके पेपर को इकट्ठे रखने का मतलब है कि वो जहाँ भी जाएंगे, जैसे भी जाएंगे, वो एक पेपर की तरह जाएंगे, चिपके चिपके जाएंगे। लेकिन वो आपको टोटल जब आप आंसर निकालोगे वो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जो टोटल अरेंजमेंट है उस टोटल अरेंजमेंट में से उसको कर देंगे माइनस।
अब टोटल में से उसको माइनस करेंगे तो टोटल हमारे पास क्या है, टेन फैक्टोरियल। माइनस क्या करना है आपके पास, अब वो जो वर्स्ट और बेस्ट है वो मिलाकर एक है, दो जिसमें एक जान है, दो जिसमें एक जान है, तो इसका मतलब क्या करोगे, अब जो बाकी आठ थे वो और एक वो आ गया, तो वो कैसे आ गया आपके पास, eight in eight plus one nine factorial आ गया। नाइन फैक्टोरियल, लेकिन साथ में आप ऐसे भी तो रख सकते हो कि पहले वर्स्ट फिर बेस्ट, या रख सकते हो पहले बेस्ट फिर वर्स्ट, ठीक है। तो यानी दो ऑप्शन वहां पर भी हैं, तो इन टू में टू फैक्टोरियल ये हो आएगा। तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे, टेन फैक्टोरियल को लिख दिया मैंने टेन इंटू में nine factorial minus nine factorial into में टू, नाइन फैक्टोरियल आ जाएगा कॉमन, यहाँ से आ जाएगा टेन माइनस टू, तो नाइन फैक्टोरियल इंटू में एट फैक्ट एट, ये हमारा आंसर आएगा। तो नाइन फैक्टोरियल इंटू में एट यानी ऑप्शन बनेगा सिक्सटीन का सी। उसके बाद देखो सेवनटीन में कहता है कि an article are arrange in such a way that two particular article never come together, दो पर्टिकुलर आर्टिकल वो इकट्ठे नहीं आएंगे। तो नंबर ऑफ सच अरेंजमेंट, तो उसका जो अरेंजमेंट है वो क्या आएगा, तो इसने बता दिया कि भाई दो आर्टिकल इकट्ठे नहीं आएंगे, तो दो आर्टिकल इकट्ठे नहीं आएंगे तो टोटल जो आएंगे आपके पास उसको तो रखना है, यही यही क्वेश्चन है सेम, यही क्वेश्चन है सेम। तो देखो यहाँ पर हमारे पास क्या हो रहा है कि दस एग्जामिनेशन पेपर थे, दो इकट्ठे नहीं आने चाहिए थे, तो आंसर क्या आया नाइन फैक्टोरियल इंटू में एट। तो नाइन फैक्टोरियल का मतलब दस में से हमने एक कम किया तो उसका तो फैक्टोरियल आ गया, यानी nine minus one factorial into में एट, एट मतलब जो दस में से हमने दो कम कर दिए बच गए आठ, तो आ गया एन माइनस टू। तो ये हमारा ऑप्शन बनेगा एन माइनस टू इंटू में n minus one factorial. Question number eighteen, if twelve school teacher teams are participating in a quiz contest, the number of ways the first, second and third position may be one. बारह स्कूल है, बारह स्कूल में से तीन पोजीशन आपको चूज करनी है, तो ट्वेल्व पी थ्री। अब ट्वेल्व पी थ्री को आप सॉल्व करोगे तो क्योंकि तीन फैक्टोरियल है तो ट्वेल्व इंटू में इलेवन इंटू में टेन, ट्वेल्व और इलेवन को मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है वन थ्री टू और यहाँ जीरो लग जाएगा तो आंसर बनेगा एटीन का बी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कहता है the sum of all four digit numbers containing the digit this without repetition. ये कह रहा है कि भाई इन डिजिट्स को यूज करके जितने आपके पास नंबर्स बनेंगे उन सबका सम फाइंड करना है। अब नंबर्स बनेंगे तो आपको पर्टिकुलर नंबर निकालना पड़ेगा कि भाई अगर हम टू से स्टार्ट करेंगे तो बना, मान लो बना two four six eight two six eight four two eight four six, इस तरह से नंबर बने, सारे नंबर बनाने, उन सबका सम फाइंड करना है। तो ऐसे अगर हम नंबर बनाते रहेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो इसमें आपको एक फार्मूला नोट कर लेना है। इसमें फार्मूला क्या होता है, जब भी आप सम निकालोगे, सम ऑफ नंबर फॉर्म, तो फार्मूला होता है इसका n factorial divided by n into में, इंटू में सम ऑफ डिजिट, इंटू में सम ऑफ डिजिट्स इंटू में वन वन वन, ये कितनी बार एन टाइम्स आपको वन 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 लिखना है, ये फार्मूला होता है। तो आपके पास यहाँ पर चार डिजिट है, तो ये आ जाएगा four factorial divided by four, sum of digit, digit का सम करोगे दो और चार छः, छः छः बारह, बारह और आठ बीस, और यहाँ पर वन वन कितनी बार लिखना है, वन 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 वन, चार बार लिखना है क्योंकि चार डिजिट है। अब इसको आपको सॉल्व करना है। फोर फैक्टोरियल होता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को फोर से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सिक्स, तो सिक्स इंटू में ट्वेंटी इंटू में वन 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 वन, इसको सॉल्व करो, ये आ जाएगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व से इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे twelve, twelve plus one thirteen, twelve plus one thirteen, twelve plus one thirteen, last में आ गया जीरो, तो आंसर बनेगा आपके पास one three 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 two zero, one three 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 two zero, तो ऑप्शन हमारे पास ये वाला रहा one three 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 two zero, option बनेगा इसका डी।
मुझे यह जानकारी मिली।
अरे भाई मैं तो कुछ पूछ नहीं रहा तेरे को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहता था number of four digit numbers greater than five thousand can be formed out of the digit this and no digit is repeated the number of searches. अब इसमें ये कह रहा है कि भाई आपको चार डिजिट के नंबर बनाने हैं लेकिन वो नंबर फाइव थाउजेंड से बड़े होने चाहिए। अब फाइव थाउजेंड से नंबर अगर बड़े हैं तो पहला जो प्लेस है, जो पहला प्लेस है उस पर आपके पास कितने ऑप्शन बनेंगे? उस, उस पर आपके पास ना तो आप तीन रख सकते ना आप चार रख सकते, पाँच आप रख सकते हो, क्योंकि इसने बोला कि भाई विदाउट रिपीटेशन है, विदाउट रिपीटेशन है यानी पाँच अगर आपने रख दिया तो उसके बाद आप कोई भी नंबर लोगे दो तीन चार तो वो फाइव थाउजेंड से बड़ा ही आएगा। तो पहले प्लेस पर हम पाँच रख सकते हैं, पहले प्लेस पर छः रख सकते हैं, पहले प्लेस पर सात रख सकते हैं, यानी पहले प्लेस पर रखने के लिए हमारे पास तीन ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अब उसके बाद जो आपके पास तीन डिजिट रह गई, उसके बाद तीन डिजिट रह गई, उन तीन डिजिट में आपके पास पांचों ऑप्शन अवेलेबल हैं। पांचों में से आप कोई भी, पांचों में से आ, कोई भी नहीं रख सकते, पांचों में से कोई भी नहीं रख सकते। पांचों में से ये जो तीन आपने रखे ना, इनको आपको छोड़ना पड़ेगा। इनमें से जो आपने यहाँ रख दिया उसको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि रिपीटेशन नहीं कर सकते। यानी हमारे पास ऑप्शन रहेंगे चार। मान लो सपोज मैंने पहले प्लेस पर सेवन रख दिया, तो अब जब मैं आगे के डिजिट रखूँगा तो उसमें सेवन मैं यूज़ नहीं कर सकता, मैं बाकी के जो चार डिजिट हैं वो यूज़ कर सकता हूँ। तो मेरे पास चार डिजिट यूज़ करने के लिए हैं, रखनी मेरे को कितनी है उसमें से तीन ही रखनी है, क्योंकि तीन ही ऑप्शन बचेंगे, एक ऑप्शन तो फिल हो गया। तो फोर पी थ्री को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा आपके पास फोर थ्री और टू, इसको मल्टीप्लाई करो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, आंसर आ गया आपका ट्वेंटी का ए।
उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट में कहता है कि four digit numbers to be formed out of the figure this and then number of such number is. तो आपके पास चार डिजिट का नंबर बनाना है, लेकिन चार डिजिट का नंबर बनाओगे तो आप जीरो को पहले प्लेस पर नहीं रख सकते। पहले प्लेस पर रखने के लिए आपके पास चार ही ऑप्शन अवेलेबल हैं, वन टू थ्री फोर। अब आपको चार डिजिट का नंबर बनाना है तो बाकी के जो तीन प्लेसेस हैं, या तो परमुटेशन यूज करो या सिंपल आप फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग भी रख सकते हो। बाकी के जो तीन प्लेस हैं उस पर रखने के लिए भी अब आपके पास चार प्लेसेस अवेलेबल हैं, क्योंकि जो सेकंड वाला प्लेस है उस पर आप जीरो को रख सकते हो। पहले प्लेस पर हमने जीरो को छोड़ दिया था, लेकिन जब दूसरे प्लेस पर आएंगे तो हम जीरो को इंक्लूड कर लेंगे। तो आपके पास ये टोटल पाँच नंबर थे, पाँच में से एक तो आप यहाँ रख चुके हो, तो चार ही तो रह गए ना अब, तो चार इधर आ गए। अब बाकी यहाँ कितने रह गए, तीन रह गए, यहाँ कितने रह गए, दो रह गए। इसको मल्टीप्लाई करो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर फोर ज़ा नाइन्टी सिक्स, ऑप्शन बनेगा इसमें सी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कहता है the number of ways the letter of the word triangle to be arrange so that the word angle will be always present. जो वर्ड है ना इसमें एंगल, वो हमेशा प्रेजेंट रहे। तो ये कह रहा है कि भाई एंगल जो वर्ड है ये हमेशा रहेगा, इसमें आप आगे पीछे नहीं कर सकते हो, इसमें आगे पीछे नहीं कर सकते हो, तो क्योंकि ये कह रहा है कि पूरा वर्ड एंगल इसको एज इट इज सही है, तो आप इसकी परमुटेशन को आपको निकालने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि ये परमुटेशन एक ही है, एंगल को एंगल ही रख सकते हैं और कुछ कर ही नहीं सकते आप। तो इसको आपको एक लेटर की तरह ट्रीट करना है, जहाँ भी जाएगा ये पूरा इकट्ठा जाएगा, ठीक है, बिल्कुल इकट्ठा जाएगा, कुछ भी अलग अलग नहीं करना है। अब ट्रायंगल में से क्या क्या रह गया, एक तो टी रह गया, नहीं टी रह गया और आर और आई, ये रह गए। अब ये तीन आपके पास डिफरेंट लेटर हैं, एक लेटर को इसकी इसके लिए ट्रीट करेंगे तो टोटल मिलाकर चार लेटर हो गए। इन चार लेटर को आप जैसे मर्जी रख दो, आई को यहाँ से हटा के मैं यहाँ रख दूँ, लेकिन ये ऐसा क्या ऐसे चलेगा, तो चार फैक्टोरियल होगा, चार फैक्टोरियल होता है ट्वेंटी फोर के बराबर, ऑप्शन बनेगा इसका सी। ट्वेंटी थ्री में कहता है if the letter word daughter are to be arrange so that the vowel occupy the odd places. अगर हम डॉटर को अरेंज करें तो जो वोवल्स हैं वो ऑड प्लेसेस को ऑक्यूपाई करेंगे। तो कितने प्लेस आपके पास हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ लेटर हमारे पास है, तीन तीन छः सात आठ, आठ में से वोवल कितने हैं, एक और दो और एक तीन, तीन वोवल्स हैं। अब उन तीन वोवल्स को आप ऑड प्लेसेस पर रखोगे तो यानी या तो पहला प्लेस हो सकता है, यहाँ रख सकते हैं, यहाँ रख सकते हैं, यहाँ रख सकते हैं, यहाँ रख सकते हैं। तो चार प्लेसेस हैं वोवल्स को रखने के लिए, लेकिन वोवल्स हैं कितने, वोवल्स तो हमारे पास तीन ही हैं। तो हमारे पास चार प्लेसेस हैं, लेकिन आपको तीन वोवल्स ही रखने हैं। अब तीन वोवल्स आपने कर दिए अरेंज, अब बाकी कितने लेटर बचे आपके पास, पाँच। अब उन पांच लेटर को रखने के लिए आपके पास प्लेस कितने बचे, पांच ही प्लेस बचेंगे, क्योंकि तीन वोवल तो अपनी जगह पर जम के बैठ गए, उन्हें तो आप हटा नहीं सकते, जो ऑड प्लेसेस हैं उनके, तो उनके प्लेस फिक्स हो गए। अब बाकी जो पांच ऑप्शन है और अब पांचों के पांचों आप यूज़ कर रहे हो, नहीं five P five, four P three को आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर, और फाइव पी फाइव को सॉल्व करेंगे तो आएगा ये one twenty two, one twenty sorry. इनको मल्टीप्लाई करो, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर प्लस में फोर ट्वेंटी एट, आंसर आएगा टू एट एट ज़ीरो, ऑप्शन बनेगा इसका ए। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही ये जो एक्सरसाइज है हमारी ये फिनिश हो जाती है। तो नेक्स्ट जो क्लास होगी, नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे जो इसकी एक्सरसाइज है फाइव बी। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.